सो गाइस, करते हैं शुरू Tech Stuff का एक और नया एपिसोड सैमसंग के साथ। Samsung Galaxy A fifty three five G काफी जल्दी अब इंडिया में लॉन्च होने वाला है और इक्यानवे मोबाइल्स की इस एक्सक्लूसिव रिपोर्ट की अगर हम माने तो ग्रेटर नोएडा की सैमसंग की फैसिलिटी में Samsung Galaxy A fifty three की प्रोडक्शन ऑलरेडी शुरू हो गई है। That means हमें Q one two thousand twenty two में गैलेक्सी ए फिफ्टी थ्री देखने को मिलने वाला है। सैमसंग के काफी ज्यादा फोल्डेबल स्मार्टफोन्स तो लॉन्च होते ही आ रहे हैं और साथ में सैमसंग के रोलेबल स्मार्टफोन्स भी काफी जल्दी लॉन्च होने वाले हैं, बट इनसे भी ज्यादा इंटरेस्टिंग एक सैमसंग की रोलेबल वॉच भी हमें जल्दी ही देखने को मिलने वाली है। इसमें हमें एक एक्सटेंडेबल रोलेबल डिस्प्ले देखने को मिलेगी और सैमसंग ने अपनी अपकमिंग गैलेक्सी रोलेबल वॉच का पेटेंट अब फाइल कर लिया है। सैमसंग ने अभी कुछ टाइम पहले अपनी मोबाइल डिवीजन और साथ में कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स डिवीजन को मर्ज कर दिया था और अब इस नई मर्ज्ड डिवीजन का नाम सैमसंग ने रख दिया है Samsung M X. M X का मतलब है मोबाइल एक्सपीरियंस और अगले साल सैमसंग के जो स्मार्टफोन्स लॉन्च होंगे उनमें हमें एनहेंस्ड मोबाइल एक्सपीरियंस देखने को मिलने वाला है। कुछ अच्छी आपको यहाँ पे डेवलपमेंट सैमसंग के मोबाइल्स में और बाकी के प्रोडक्ट्स में देखने को मिलने वाली है। OnePlus ने आज ऑफिशियली कंफर्म कर दी है OnePlus Buds Z two की लॉन्च डेट। सिक्सटीन्थ दिसंबर को OnePlus Buds Z two launch होने वाले हैं ग्लोबल मार्केट में और साइमल्टेनियसली इंडिया में OnePlus Buds Z two और साथ में OnePlus R T slash OnePlus nine R T की लॉन्च को भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। Realme G T two Pro तो लॉन्च होने ही वाला है, but Realme G T two भी लॉन्च होगा। Yes, Realme G T two Pro के साथ में Realme G T two series का वनीला वेरिएंट भी हमें काफी जल्दी देखने को मिलने वाला है। As a matter of fact Realme की इंडियन वेबसाइट के ऑफिशियल पेज पे Realme G T two को अब लिस्ट कर दिया गया है। Updates time guys, Realme X seven Max और Realme G T के लिए finally Realme U I three point oh based Android twelve update को Realme ने रोल आउट करना शुरू कर दिया है। Realme X seven Max के लिए अर्ली एक्सेस प्रोग्राम को लाइव कर दिया गया है और Realme G T की बात करें तो इसके लिए open beta update Android twelve अब इंडिया में रोल आउट हो चुका है। Gaming news time guys, जनवरी में हमें वियर्ड वेस्ट गेम देखने को मिलने वाली है। ये काफी इंटरेस्टिंग आर पी जी गेम होने वाली है और माइक्रोसॉफ्ट ने कमाल कर दिया। माइक्रोसॉफ्ट कह रहा है कि यार ये गेम जिस दिन लॉन्च होगी उसी दिन Xbox Game Pass सब्सक्राइबर्स को ये गेम फ्री ऑफ कॉस्ट देखने को मिलने वाली है। एपिक गेम्स ने प्रो रेसलिंग इंस्पायर्ड एक नई गेम को आज अनाउंस कर दिया है। इसका नाम है Rumbleverse और इसमें आपको पबजी के तरीके का एक बैटल रॉयल इकोसिस्टम देखने को मिलेगा, बट इसमें आपको वेपन्स की जगह अपने हाथों से ओपोनेंट्स को डिफीट करना पड़ेगा। काफी जल्दी बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पे Rumbleverse हमें देखने को मिलने वाली है। गूगल प्ले स्टोर गेम्स काफी जल्दी विंडोज टेन और विंडोज इलेवन पे हमें नेटिवली देखने को मिलने वाली है। ये कोई र्यूमर नहीं है, आज ऑफिशियल कंफर्मेशन निकल के आ चुकी है कि अगले साल हमें दो हज़ार बाईस में हमें विंडोज टेन और विंडोज इलेवन के लिए गूगल प्ले गेम्स देखने को मिलने वाली है। सर्टिफिकेशन टाइम गाइस, Redmi से करते हैं आज की सर्टिफिकेशन शुरू। Redmi K fifty vanilla variant आज चाइना की M I I T certification website पे सर्टिफाई हो गया है। काफी जल्दी हमें Redmi K fifty series के स्मार्टफोन्स देखने को मिलने वाले हैं।
OnePlus का एक नया Nord series का स्मार्टफोन काफी जल्दी इंडिया में लॉन्च होने वाला है। इसका कोड नेम होगा इवान। इसका मॉडल नंबर है I V two two zero one और इंडिया की बी I S पे ये स्मार्टफोन आज लिस्ट हो गया है। अब ये OnePlus Nord three होगा या OnePlus Nord C E two होगा, ये कुछ दिनों में हमें पता चल जाएगा, बट इंडिया में ये स्मार्टफोन काफी जल्दी अब लॉन्च होने वाला है। Last but not the least guys, Poco X four N F C और साथ में Poco F four G T, ये दोनों स्मार्टफोन्स काफी जल्दी लॉन्च होने वाले हैं। आज यूरोपियन कंफॉर्मिटी को ये दोनों स्मार्टफोन्स पास कर चुके हैं। काफी जल्दी ये स्मार्टफोन्स इंडिया में भी हमें देखने को मिलने वाले हैं। ऑन that note guys, आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर से एक और नई वीडियो में। टिल then खुश रहिए, आबाद रहिए, फलते फूलते रहिए। God bless you all. A peace. जय हिंद।